हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Genuine Classes में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। राजस्थान पटवारी भर्ती दो हज़ार चौबीस की हम बात करेंगे। पटवार जो भर्ती है दोस्तों, इसको नई सीईटी में शामिल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा? आप सभी को मालूम है सीईटी दो हज़ार चौबीस का कैलेंडर आ चुका है। सीईटी ग्रेजुएशन लेवल जो एग्जाम है आपकी, उसको सितंबर में यहाँ पर जो है एग्जाम आपकी होगी और सीईटी टेन प्लस टू जो है आपके वो अक्टूबर में होगी। तो सितंबर में जो सीईटी होने वाली है, क्या जो पटवार भर्ती है जिसमें दो हज़ार नौ सौ अट्ठानवे पद यहाँ पर प्रस्तावित हैं, जो वित्त विभाग को फाइल जा चुकी है, क्या इसको नई सीईटी में शामिल करेंगे नहीं करेंगे, इसको लेकर अपडेट सामने आ रही है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के जो सचिव हैं भागचंद जी, उनका यहाँ पर ट्वीट वायरल हो रहा है और बहुत सारे यूट्यूबर्स ने वीडियो भी बनाई है। तो हमारे बहुत सारे स्टूडेंट लगातार कमेंट कर रहे हैं, सर आप भी वीडियो बनाकर बताइए क्या सच में नई जो पटवारी भर्ती है उसको सीईटी में शामिल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों मैं तो आपको हमेशा से ही बताता हूं ये बातें, सारी बातें मैंने पहले से ही क्लियर कर रखी है कि सीईटी में शामिल करेंगे तभी तो ये भर्ती नहीं आई। ये भर्ती अलग से इसीलिए नहीं आई क्योंकि इसको सीईटी में शामिल किया जाएगा। और यहां पर दो प्रकार के आपके पटवारी भर्ती है जो मैं आपको हमेशा बताता हूं। एक तो आपकी दोस्तों जो पटवारी भर्ती है वो है जल संसाधन विभाग वाली, ठीक है ना, जल संसाधन विभाग वाली जो भर्ती है, और ये भर्ती पुरानी सीईटी में शामिल थी, पुरानी सीईटी में शामिल थी, इसकी कोई विज्ञप्ति जारी नहीं हुई। इसके अलावा जो सीईटी ग्रेजुएशन लेवल में जो बाकी भर्ती थी, जैसे आपके जूनियर अकाउंटेंट है, टीआरए है, ये तो जारी हो गई, लेकिन पटवारी को क्यों जारी नहीं किया गया? क्योंकि पटवारी को नई सीईटी में सम्मिलित किया जाएगा। तो ये बात हमने पहले कह दी थी। अब जो एक और आपके पटवारी भर्ती है राजस्व विभाग वाली, जो यहां पर निकलती है, जो आपके रेवेन्यू डिपार्टमेंट है राजस्व विभाग अजमेर, ठीक है ना, तो राजस्व विभाग की बात करें, इसमें जो दो हज़ार नौ सौ अट्ठानवे पद जो स्वीकृत पद हैं कि इतने पदों पर नई पटवारी भर्ती आएगी, तो क्या इसको सीईटी में शामिल किया जाएगा? तो इसको लेकर दोस्तों एक ट्वीट वायरल हो रहा है, वो ट्वीट ये है आपके सामने, ठीक है। डॉक्टर भागचंद बधाल, ये हैं कौन, मैं आपको बता देता हूं, ये सचिव हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के, सेक्रेटरी हैं ये, और इनका ये ऑफिशियल ट्वीट है। कुछ अभ्यर्थी ये प्रश्न पूछ रहे हैं कि क्या पटवारी के रिक्त पदों पर भर्ती समान पात्रता परीक्षा सीईटी के अंतर्गत की जाएगी? ये तो सवाल है। आंसर क्या दिया इन्होंने? आंसर दिया जी हां, जी हां बोला इन्होंने। अब पटवारी के रिक्त पदों पर भर्ती सीईटी के माध्यम से की जाएगी। राजस्व मंडल अजमेर दो हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रिक्त पदों पर पटवारी भर्ती हेतु अभ्यर्थना बोर्ड को भेज चुका है। यानी बोर्ड के पास में अभ्यर्थना है, बोर्ड इसकी जल्द ही विज्ञप्ति जारी करेगा। अब मैं आपको बता देता हूं, कैलेंडर जारी हो गया सीईटी ग्रेजुएशन लेवल का। अब कैलेंडर जारी हो गया, एग्जाम डेट भी जारी हो गई। अब दोस्तों सीईटी ग्रेजुएशन लेवल में ध्यान दें, सीईटी जो अपना ग्रेजुएशन लेवल है, इस ग्रेजुएशन लेवल में कौन कौन सी भर्ती शामिल होंगी, कौन कौन सी भर्ती शामिल होंगी, कौन कौन सी वैकेंसियां शामिल होंगी, उसकी एक लिस्ट जारी होगी, उसकी एक लिस्ट जारी होगी। इस लिस्ट में नई जो पटवारी भर्ती है वो भी सम्मिलित होगी, नई पटवारी भर्ती सम्मिलित होगी। अभी तक तो दो हज़ार नौ सौ अट्ठानवे पद हैं, लेकिन दोस्तों हो सकता है पद इंक्रीज भी हो जाएं या कम भी हो जाएं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। तो ये तो कंफर्म हो गया कि जो नई पटवारी भर्ती है, जो यहाँ पर काफी समय से चर्चाओं में है, मैंने भी बहुत सारे वीडियो बनाए, बाकी यूट्यूबर्स तो बनाते ही रहते हैं, ठीक है ना। तो हमें लगा ये बात आपको बतानी चाहिए, क्योंकि काफी सारे विद्यार्थी हैं जो सीईटी को लेकर अब एक्टिव नहीं है। उनको लगता है कि सीईटी तो एक झमेला है, सीईटी भाई झमेला कैसे है? आप देखो जूनियर अकाउंटेंट कौन बन रहा है, जिन्होंने सीईटी एग्जाम दी। एल डी सी कौन बन रहेगा, जिन्होंने सीईटी एग्जाम दी। तो भैया राजस्थान पुलिस में पास कौन हुआ है, जिन्होंने सीईटी एग्जाम दी। तो सीईटी को तुम ऐसा क्यों ले रहे हो? सीईटी को भैया इतना मतलब कि वो मतलब सीईटी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। अगर सच में आप नौकरी लगने का सपना देख रहे हैं, राजस्थान में सच में सरकारी नौकरी लगने का सपना देख रहे हैं दो हज़ार चौबीस पच्चीस के सेशन में, दो हज़ार चौबीस पच्चीस के सेशन में दोस्तों अगर आप सरकारी नौकरी लगने का सपना देख रहे हैं, ठीक है ना, तो आपको यहां पर सीईटी करना ही पड़ेगा, सीईटी का एग्जाम देना पड़ेगा। और इस बार वो गलती मत कर देना जो पिछली बार करी। पिछली बार विद्यार्थी पढ़ के नहीं गए और काफी बच्चों के तो चालीस परसेंट मार्क्स भी नहीं है, और बहुत सारे बच्चे हैं जिनके मतलब अच्छे मार्क्स आए नहीं, उनको लगता था कि हम अच्छे मार्क्स ले आएंगे लेकिन नहीं ला पाए क्योंकि तैयारी नहीं करी, सीरियस नहीं लिया। इसलिए सीरियस हो जाओ, इस बार सीईटी दो हज़ार चौबीस को सीरियसता से लो, एक्टिव हो जाओ, क्योंकि ज्यादा समय नहीं बचा। अभी अप्रैल का महीना चल रहा है और उसके बाद में मई का महीना आपके पास में है, जून का महीना आपके पास में है और सितंबर में एग्जाम है। तो कुल मिला के देखा जाए तो कितने महीने हैं, ढाई तीन महीने हैं, ढाई तीन महीने हैं। इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि Genuine Classes एप्लीकेशन पर जो अपना जो कोर्स है सीईटी दो हज़ार चौबीस का कंप्लीट लाइव और रिकॉर्डेड, पूरे राजस्थान में सबसे बेस्ट कोर्स बता सकता हूं, ठीक है ना, क्योंकि इतनी प्राइस में आपको कहीं नहीं मिलेगा, थ्री नाइंटी नाइन। अब इसमें दोस्तों हमने टेन प्लस टू को भी शामिल कर लिया, उसका जो कंप्लीट सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग, और इसके अलावा जो ग्रेजुएशन लेवल है उसको भी हमने इसमें शामिल कर लिया है ना। विद्यार्थियों को अलग अलग पेमेंट नहीं देना पड़े, परेशान नहीं होना पड़े, क्योंकि देखो बच्चे पहले से ही परेशान है, काफी परेशान हो चुके हैं बार बार कोचिंग करके, कोचिंग की फीस देके। इसलिए हमने ये सहायता करी है कि भाई जो भी विद्यार्थी सीईटी दो हज़ार चौबीस की तैयारी करना चाहता है वो ओनली तीन सौ निन्यानवे में कर सकता है, जिसमें live classes, recorded classes, P D F note, test series आपको मिल जाएगी। ये कोर्स आपको Genuine Classes एप्लीकेशन पे मिलेगा। एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। कोई भी जानकारी चाहिए नंबर से आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है।
साथ ही मैं आपको बता देता हूं कि जो पटवारी भर्ती है उसका सिलेबस क्या है। सिलेबस काफी बड़ा है, समय कम है, सिलेबस काफी बड़ा है, इसलिए सिलेबस को एक बार देख लो। ये भर्ती का नोटिफिकेशन लास्ट टाइम दो हज़ार उन्नीस में आया था, कोरोना के चलते इसकी एग्जाम रोक दी गई थी, फिर कोरोना के बाद दो हज़ार इक्कीस बाईस में इसकी एग्जाम होती है, आपको मालूम है, ठीक है। तो ये परीक्षा का जो स्कीम है, जो यहाँ पर पैटर्न है वो क्या है, एक पेपर होता है, एक सिंगल पेपर होता है जिसमें डेढ़ सौ सवाल आते हैं, तीन सौ नंबर का पेपर होता है, जिसमें आपके general science, history, polity, geography of India, general knowledge और करंट अफेयर्स, यानी इंडिया जी के के और करंट अफेयर के और साइंस के, यानी जी के, जी एस, जी के, जी एस और साइंस, इसके दोस्तों पच्चीस सवाल आते हैं, मतलब अड़तीस क्वेश्चन आते हैं, पच्चीस परसेंट वेटेज है, अड़तीस क्वेश्चन आते हैं और छिहत्तर नंबर का पूरा मैटर आता है। तो छिहत्तर नंबर की इंडिया जी के, जी एस और क्या हो जाएगा, करंट अफेयर्स। इसके अलावा राजस्थान जी के की बात करें, राजस्थान की geography, history, culture, polity of Rajasthan, इसके दोस्तों बीस परसेंट वेटेज यहां पर रहेगा और तीस प्रश्न आएंगे, साठ नंबर की अपनी राजस्थान जी के आती है। जनरल हिंदी और इंग्लिश के कितने प्रश्न आते हैं, तो भैया इसके बाईस प्रश्न आते हैं, यानी ग्यारह इंग्लिश के और ग्यारह हिंदी के, चौवालीस नंबर के आपके आती है। मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग और बेसिक न्यूमेरिकल एफिशिएंसी, यानी मैथ और रीजनिंग, मैथ और रीजनिंग का वेटेज थर्टी परसेंट है, यानी टोटल पैंतालीस परसेंट आते हैं नब्बे नंबर के, काफी ज्यादा वेटेज है इसका, ठीक है। और बेसिक जो कंप्यूटर है इसका दस परसेंट वेटेज है, यानी पंद्रह सवाल आते हैं तीस नंबर के। तो टोटल सभी सब्जेक्ट आ गई, पूरा इंडिया जी के हो गया, पूरा राजस्थान जी के हो गया, करंट अफेयर्स हो गया, हिंदी इंग्लिश हो गया, मैथ रीजनिंग हो गई और बेसिक कंप्यूटर हो गया। सी ई टी वाला सिलेबस ही है, जो सिलेबस आपके सी ई टी का है वही सिलेबस इसका है। सी ई टी में भी ये सारी चीजें आती हैं और इसमें भी ये पटवारी में भी सारी चीजें आती हैं, तो बिल्कुल सेम सा ही है, ठीक है। तो ये पैटर्न आपको पढ़ना है, सिलेबस आपको पढ़ना है, तैयारी आपको करनी है। तो कंप्लीट तैयारी सी ई टी दो हज़ार चौबीस की हम Genuine Classes एप्लीकेशन पे करवा रहे हैं, राजस्थान की बेस्ट फैकल्टी और नए जिलों के अनुसार, जो नए पचास जिले बने हैं अपडेटेड जी के के अनुसार हम आपको दोस्तों पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो ये कुछ अपडेट थी जो मैंने आपको बता दी है। बिल्कुल दो हज़ार चौबीस की जो सी ई टी है उसमें नई पटवार भर्ती को शामिल किया जाएगा और छह जून को अपनी आचार संहिता वगैरह सब हट जाएगी और उसके बाद में जो है वापस से शिक्षा विभाग सक्रिय हो जाएगा। जो भी वैकेंसियां हैं, जो भी यहाँ पर कर्मचारी चयन बोर्ड की वैकेंसियां हैं, आर पी एस सी की वैकेंसियां हैं, उनके नोटिफिकेशन जारी होना स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों अब शांति काल है, इसमें आप लोग पढ़ाई करो। सी ई टी को इस बार जो है आसानी में मत लो, थोड़ा एक्टिव हो जाओ, सीरियस हो जाओ, अच्छे से तैयारी करो, ज्यादा समय बचा हुआ नहीं है। जो विद्यार्थी बारहवीं पास कर चुके हैं, जो विद्यार्थी फाइनल ईयर पास कर चुके हैं या ग्रेजुएट कंप्लीट कर चुके हैं, अभी भी समय है, राजस्थान में अगर नौकरी लगने का सपना देख रहे हो तो सी ई टी पास करना ही पड़ेगा। ऑल the best, धन्यवाद।